ओके अलो फ्रेंट किसे हो आप सब में हो विसी और आप देखरें Bound to Invest YouTube चैनल इस वीडियो में बात करेंगे एक एसा स्टोक है जो आपको क्या है कि गीरते बजार में एक अच्छा मुखा दे रहा है इन्वेस्मेंट का तो आप इस पे नजर बना के रखें और क्या है कि जब आपको ऐसा लगए कि नहीं अभी क्या है कि मार्केट अच्छा हो गया है इस टोक में एक अच्छा सा रिवर्सल देखने को मिल चुका है तब आप इसमें बाइक कर सकते हो और मैं पहले ही बता देता हूँ अगर आप य सा लगता है कि इसमें मेरे को एंट्री लेनी चाहिए अच्छा स्टोक है तो बाद में आपको क्या करो जोई इधर हम ड्रो कर रहे है वही आपके चार्ट में ड्रो करो अगर वहाँ कुछ आपको रिवर्सल टाइप दिखता है तब आप इसमें बाइंग कर सकते हो तो अब आपको हमारे नॉटिफिक्सन सबसे पहले मिल जाए तो अब हम आ चुके चार्ट के उपर तो आप इधर देख रहे हैं कि आपको ये श्टोक बहुती एक अप्ट्रेंड में दिखाई दे रहा है लेकिन लास्ट टू कैंडल देखोगे आप तो ये क्या है कि नीचे आ रहा तो मैं रे यूज कर लेता हूँ थोड़ा इसको डार्क कर देता हूँ तो मैं एक पॉइंट ये लूँगा और दूसरा पॉइंट यही लूँगा ये जो है वही तो आप देख रहो कि ये अपने ट्रेंड लाइन को पर्फेक्ट फोलो कर रहा है मतलब एक बार उपर गया नीचे है फिर से उपर नीचे और उसी ट्रेंड लाइन के आसपास सपोर्ट लिया फिर से अबो तो इन फ्यूचर ये चार्ट इधर आता है और कोई सपोर्ट का सिगनल देता है तभी आपको बाइंग करनी हूँ देशा ने कि इधर लाइन के पास आ गया तो आप अब आपड़ता है अब हम इस चार्ट को याए कि थोड़े वन दे पे देख लेते कि वन दे पे कहा आप इसके सपोर्ट रजिस्टनस ड्रोव कर सकतो हूँ तो इसको वन दे पे शिप्ट कर लेता हूँ तो अब यह चार्ट आ गया है वन दे तो वही आप ट्रेंड लाइन देख लो कहा है यह trend line तो simple सी बात है एक बार उपर गया नीचे आया और इधर से एक आपको uptrend देखने को मिला है तो अभी पहली बात कि यह line के आजपास आपको इधर देखने को मिलता है तब आप इसमें buying कर सकतो या तो wait कीजिए थोड़ा सा और नीचे जाने का तो वो कहां तक जाएगा तो इसके लिए मैं एक horizontal line draw कर देता हूँ तो इसके लिए मैं क्या करूँगा एक zone ही draw कर देता हूँ तो zone draw करने के लिए मैं एक rectangle ले ले लेता हूँ उसका थोड़ा down कर देता हूँ तो अब हम देख लेते कि इसके बाद जो हमारा horizontal support है वो कौन सा होगा तो इसको मैं एक zone की तरह लेके जाना चाहता हूँ तो मैं कहां से वो draw करूँगा तो इधर से लेके इधर तक आप एक zone की तरह draw कर सकते हूँ क्योंकि एक बार देको इधर resistance ले चुका था नीचे गया उपर आया ब्रेक किया उपर जाने के बाद इधर आपको support देखने को मिला है तो इसलिए में इस zone को लेके जा रहा हूँ in future आपको ये चट इस zone के आसपास भी मिल जाता है तब भी आप इसमें buying कर सकते हो अभी हम देख लेते कि ये stock कौन सा है तो जो ये stock है वो हमारा budget finance कि को idea लग गया होगा तो अच्छा है आप market में view रखते हो market को देखते रहते हो और आपको idea लग जाता कि ये कौन सा stock है लेकिन जिसको नहीं पता चला उसके लिए है ये कि ये budget finance share है और एक अच्छा stock है ऐसा नहीं है कि ये इसकी price जादा है तो इसको में नहीं लेके जा सकता समझ कि किसी भी stock को आप ले रहे तो उसमें देखना क्या होता है तो पहले होती है कि company एक अच्छी company होगी तब है आपको एक विश्वास होगा भरोसा होगा के नहीं या आगे जापके आपको एक अच्छा return दे सकता है तो इसमें आपको अपनी price नहीं देखनी होते है समझ अगे तो एक अच्छी company है आप इसमें invest कर सकते हो लेकिन right time और right place पे मतलब एक अच्छी कीमत पे अगर यह आपको इधर मिल जाता है तो आप इधर ही इसको buy करो इसके लिए आपको थोड़ा technical knowledge होना चाहिए तो आप इस zone को draw करके रखो आपको इधर को इससी bullishness देखने को मिलती है तब आप इधर से buying कर सकते हूँ अभी हम जो हमारा next है इसमें एक बार 200 की moving average लगा के देख लेते हैं कभी कभी क्या होता है कि जो यह बड़े stock होते हो आपको 200 moving average पे support लेता हुआ देख सकता है तो एक बार इस को हम लगा लेते तो normal एक उसी zone के आसपास से ही आपक कोई भी एक price हो सकते है और आप देखोगे तो आगे भी यह 200 पे बहुत ही अच्छा work कर चुगा आप देखो एक बार इदर नीचे आया एक बार इदर फिर से उपर गया एक बार इदर बार में इदर और अभी तक यह आया नहीं है तो भी आ जाएगा तो 200 moving average भी एक better choice है आ आप अपने profit booking हो समझ गए अगर और इसको break करके आगे निकलता है तब बात अलग है लेकिन पहला आपका target इदर होना जाहिए तो यह नॉर्मल सा था आपका budget finance बहुत ही अच्छा हो के बेच जिजग आप इसमें investment कर सकते हो लेकिन देखो कौन सी price पर आपको करना है ऐसा न लिए तो आप इसे अपनी नजर में रखे अगर आपको कोई opportunity मिलती है buying site तब आप इसमें अपनी buying कर सकते हो तो दोस्तों यह वीडियो आपको कहीं से भी अच्छे लगा हो तो प्लीज आरो like comment and subscribe कर देना अगर आप like comment करोगे तभी तो में motivation मिलगा और इसे वीडियो आगे